नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। तीन मई के बाद भी बढ़ेगा लॉकडाउन, मुख्यमंत्रियों से बैठक के बाद pm modi ने कहा, जो राज्य ज़्यादा प्रभावित हैं वहां जारी रहेगी तालाबंदी। जी हाँ, इस बढ़ती बीमारी के खिलाफ देश में लॉकडाउन का दूसरा चरण जारी है, जिसकी अवधि तीन मई को खत्म होने वाली है। ऐसे में आगे की रणनीति तय करने के लिए प्रधानमंत्री narendra modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की। आपको बता दें कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए pm modi की मुख्यमंत्रियों के साथ यह चौथी बैठक है, जिसमें इस बीमारी के कारण देश के मौजूदा हालात और लॉकडाउन के बाद की रणनीति पर चर्चा हुई। इस बढ़ती बीमारी के मौजूदा हालात को देखते हुए मुख्यमंत्रियों ने लॉकडाउन की अवधि बढ़ाए जाने पर सहमति जताई, जिसके बाद pm modi ने कहा कि जोन बनाकर लॉकडाउन खोलने की नीति बनानी होगी। जो राज्य ज़्यादा प्रभावित हैं वहां लॉकडाउन तीन मई के बाद भी जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि जिन राज्यों में हालात ठीक हैं वहां जिला स्तर पर लॉकडाउन में ढील दी जा सकती है, लेकिन हमें दो गज की दूरी मंत्र का पालन सख्ती से करना होगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इस बढ़ती बीमारी के खिलाफ हम अर्थव्यवस्था पर भी ध्यान दे रहे हैं। राहुल गांधी ने कहा, इस बीमारी की जांच किट पर अनुचित मुनाफा कमाने वालों पर कार्रवाई करें प्रधानमंत्री modi. जी हां, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने इस बढ़ती बीमारी की जांच किट के लिए चीन से आयात की गई किट पर मुनाफाखोरी के दावे वाली खबरों को लेकर सोमवार को कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi को अनुचित मुनाफा कमाने वालों पर कार्रवाई करनी चाहिए। उन्होंने एक खबर का हवाला देते हुए ट्वीट किया कि जब समूचा देश इस बीमारी से लड़ रहा है तब भी कुछ लोग अनुचित मुनाफा कमाने से नहीं चूकते। इस भ्रष्ट मानसिकता पर शर्म आती है। गांधी ने कहा कि हम प्रधानमंत्री से मांग करते हैं कि इन मुनाफाखोरों पर जल्द ही कड़ी कार्रवाई की जाए, देश उन्हें कभी माफ नहीं करेगा। उन्होंने जिस खबर का हवाला दिया है उसके मुताबिक भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर को बेची गई चीन से आयात किए गए रैपिड टेस्ट किट में बहुत मोटा मुनाफा कमाया गया है। इस किट की भारत में आयात लागत दो सौ पैंतालीस रुपये ही है, लेकिन इसे आईसीएमआर को छह सौ रुपये प्रति किट बेचा गया है, यानी कि करीब एक सौ पैंतालीस फीसदी का मोटा मुनाफा वसूला गया है। इस बीमारी के बीच गोवा के सीएम प्रमोद सावंत ने कहा, लॉकडाउन को तीन मई के बाद आगे बढ़ाना चाहिए। जी हां, गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने कहा कि तीन मई को समाप्त होने वाले लॉकडाउन को राज्य के अंदर आर्थिक गतिविधियों में छूट के साथ और आगे बढ़ाया जाना चाहिए। प्रधानमंत्री narendra modi के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हिस्सा लेने वाले सावंत ने यह भी कहा कि बैठक में कई अन्य राज्यों ने भी लॉकडाउन को बढ़ाने की मांग की है।
सावंत ने राज्य सचिवालय में संवाददाताओं से कहा कि हमारा मानना है कि लॉकडाउन को आगे बढ़ाया जाना चाहिए। हम जल्द ही प्रधानमंत्री को पत्र लिखेंगे। सावंत ने कहा कि राज्य के अंदर आर्थिक गतिविधियां जारी रहनी चाहिए, लेकिन सीमा को सील किया जाना चाहिए। किसी भी विमान या ट्रेन का परिचालन नहीं होना चाहिए। प्रवासी बंगालियों को ममता बनर्जी का संदेश, कहा जब तक मैं हूं बेबस ना महसूस करें लोग। जी हाँ, इस बढ़ती बीमारी के चलते देश भर में लॉकडाउन लागू होने के बाद बाहर के राज्यों में फंसे हुए बंगालियों को मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से घर वापसी का आश्वासन मिला है। सोमवार को बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने भावुक ट्वीट कर प्रवासियों की घर वापसी के लिए हर संभव मदद करने की बात कही है। इससे बंगाल से बाहर फंसे लाखों प्रवासियों में घर वापस जाने की उम्मीद जगी है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ट्वीट करके कहा कि इस बीमारी की इस मुश्किल घड़ी में वह प्रदेश के लोगों के साथ हैं। उन्होंने कहा कि बंगाल सरकार लॉकडाउन में प्रदेश से बाहर देश के अलग-अलग हिस्सों में फंसे प्रवासियों की मदद करने के लिए हर संभव पहल करने को तैयार है। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को इस संबंध में आवश्यक निर्देश भी दे दिए गए हैं। अपने ट्वीट में बनर्जी ने कहा कि जब तक मैं जिंदा हूं, बंगाल के किसी भी शख्स को बेबस महसूस नहीं करना चाहिए। मुश्किल की इस घड़ी में मैं आप लोगों के साथ हूं। मैं पर्सनली इस मामले को देख रही हूं और हम लोग सभी को हर संभव मदद दिलाने की कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। सीएम ने कहा कि इस दिशा में पहल भी शुरू कर दी गई है। राजस्थान के कोटा में फंसे हुए बंगाल के सभी छात्रों को जल्द ही वापस लाया जाएगा। इस बढ़ती बीमारी के बीच दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा, चार सौ रुपये से अधिक कीमत पर न बेचे जाएं इस बीमारी के टेस्ट किट। जी हां, देश में इस बीमारी का असर बढ़ता जा रहा है। इस बीमारी के बढ़ते मामलों से निजात मिलती नहीं दिखाई दे रही है। इस बीमारी के चलते देश में लॉकडाउन को pm modi ने तीन मई तक बढ़ाया हुआ है। इस बीमारी की टेस्टिंग को लेकर लगातार विपक्ष केंद्र पर सवाल उठाता रहा है। इसी बीच दिल्ली हाईकोर्ट ने इस बीमारी की पहचान करने के लिए आवश्यक टेस्ट किट की कीमतों को लेकर एक बड़ा निर्णय दिया है। इस बीमारी के तेजी से बढ़ते मामलों के मद्देनजर तीन कंपनियों को कहा है कि वे भारत में इस बीमारी की टेस्ट किट की कीमत चार सौ रुपये से अधिक न रखें।